दोस्तों, cheese पसंद करने वालों को मोजरेला चीज़ का नाम ज़रूर पता होता है। जब यह माइक्रोवेव में पक रहे pizza पर पिघलना शुरू होता है तो मुंह में पानी आ जाता है। यह बहुत पसंद किया जाने वाला डेयरी प्रोडक्ट है, जिसका स्वाद और बनावट दोनों बेहतरीन होता है, लेकिन यह स्वास्थ्य के लिए सही नहीं माना जाता है। क्या आप भी मानते हैं कि मोजरेला चीज़ स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है? यह जानना आश्चर्यजनक होगा कि मोजरेला चीज़ में कैल्शियम और फैट के अलावा बहुत कुछ होता है। मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा जिनसे आप जानेंगे कि मोजरेला चीज़ कितना स्वास्थ्यप्रद है। ये पॉइंट कौन से है नहीं जानते हो ना, तो कोई बात नहीं, आज की ये वीडियो देखते रहिए। आज के ये वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली सभी technical and non technical video की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है वो है यह बायोटिन का अच्छा स्रोत है। इसे विटामिन बी भी कहा जाता है। जब पोषक तत्व घुलनशील अवस्था में होते हैं तो शरीर उन्हें स्टोर नहीं कर पाता है। चीज़ से तुरंत आपके शरीर में पोषक तत्वों की पूर्ति होगी। गर्भवती महिलाएं बायोटिन की कमी को पूरा करने के लिए इसका सेवन करती है। यह विटामिन नाखूनों को भंगुर और टूटने से रोकता है। अध्ययन से पता चला है कि यह शुगर से पीड़ित लोगों में ब्लड ग्लूकोज का लेवल कम करने में मददगार है। दूसरा पॉइंट है वो है डेयरी प्रोडक्ट में विटामिन बी और नियासिन की मात्रा होने के कारण ये फैट को शरीर में ऊर्जा देने वाले महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा नियासिन कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रण करने में मदद करता है और मधुमेह और गठिया जैसे रोगों की रोकथाम करता है। तीसरा पॉइंट है वो है विटामिन बी और राइबोफ्लेविन की अधिकता होने के कारण मोजरेला चीज़ खाना अच्छा लगता है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स फैमिली का हिस्सा होने के कारण यह माइग्रेन अटैक, एनीमिया जैसे हालातों में फायदेमंद है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट तत्वों की अधिकता होती है। चौथा पॉइंट है वो है मोजरेला चीज़ में फैट में घुलने वाले विटामिन जैसे विटामिन डी, ई, ए की अधिकता होती है। ये विटामिन कैल्शियम के अवशोषण, हड्डियों के स्वास्थ्य और कोशिका झिल्ली की सुरक्षा के लिए जरूरी है। पांचवा पॉइंट है वो है मोजरेला चीज़ में फास्फोरस की अच्छी मात्रा होने के कारण यह खाने में कैल्शियम अवशोषित करने में मददगार है। पाचन क्रिया और किडनी के सुचारू कार्य करने के लिए भी ये आवश्यक है।
छठा पॉइंट की बात करें तो चीज़ में कैल्शियम की मात्रा अधिक होने के कारण यह हड्डियों और दांतों के लिए लाभकारी है। एक ओस मोजरेला चीज़ में एक सौ तिरासी मिलीग्राम कैल्शियम होता है, जो कि टूथ इनेमल की सुरक्षा करता है और हड्डियों को तंदुरुस्त रखता है। इसके अलावा यह दिल की मांसपेशियों की सुरक्षा करता है और पेट के कैंसर के खतरे को कम करता है। और दोस्तों, आप लोग नहीं मानेंगे कि यह वजन कम करने में मददगार है। सातवां पॉइंट है, वो है यह जिंक से भरपूर होता है। जिंक त्वचा की समस्याओं से लड़ता है और सफ़ेद रक्त कोशिकाओं को बढ़ाता है। यह प्रोस्टेट ग्रंथि को सही रखता है और वजन बढ़ने से रोकता है। आठवां पॉइंट है, वो है यदि आप प्रोटीन की पूर्ति चाहते हैं तो मोजरेला चीज़ एक अच्छा विकल्प है। इसके सेवन से आपको ऊर्जा मिलती है और मांसपेशियां मजबूत होती है। नौवां और आखिरी पॉइंट, मोजरेला चीज़ में पोटेशियम भी भरपूर होता है। सोडियम के ज़्यादा सेवन से हुए बुरे प्रभावों से ये लड़ता है। यह ब्लड प्रेशर को कम करने में मददगार है और इससे दिल भी तंदुरुस्त रहता है। तो दोस्तों, इसमें कोई संदेह नहीं है कि मोजरेला चीज़ स्वाद और सेहत दोनों दृष्टियों से शानदार खाद्य है, लेकिन एक बुरी बात यह है कि इसमें संतृप्त वसा की अधिकता होती है, जो कि दिल से संबंधित और वजन से संबंधित परेशानियों को पैदा कर सकता है। इस डेयरी उत्पाद की उचित मात्रा लेने और उसके कम फैट वाले वेरिएंट को चुनने की सलाह दी जाती है। तो दोस्तों, मेरी ये वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि जो मोजरेला चीज़ है वो हमारे सेहत के लिए सही है कि नहीं। अगर सही है तो वो कौन-कौन से पॉइंट है। अगर आपको मेरी ये वीडियो की इंफॉर्मेशन अच्छी लगी है, यूज़फुल लगी है, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें, जिस दूसरों को भी ये बात पता चले। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक थैंक यू.